हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज 2 जनवरी 2023 और आज चार वर्षीय बीएड के आवेदन को लेकर खुशखबरी निकल के आ रही है। जो भी छात्र व छात्राएँ जो हैं इंटर के बाद जो है टीचिंग के क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो उनके लिए खुशखबरी है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे आप लोग इंटर के बाद ग्रेजुएशन करते थे, उसके बाद बीएड करते थे तो आपका पाँच वर्ष जो है समय जाता था। अब क्या होगा, इंटर के बाद आप लोग डायरेक्ट बीएड करेंगे चार वर्ष में। इसमें आपको जो है ग्रेजुएशन की डिग्री और साथ ही जो है बीएड की डिग्री दी जाएगी। तो आज अपडेट आई है कुछ, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। साथ ही इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि एक वर्षीय का जो बीएड है वो भी शुरू होगा या नहीं होगा, और दो वर्षीय बीएड तो भाई स्टार्ट ही है, तो तीनों का सिलेबस जो है एंट्रेंस का सेम रहेगा या अलग अलग रहेगा, तो संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दूंगा। बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी बीएड की अपडेट आएगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे UP B.Ed entrance exam 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की बुक। आप लोग इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं, कला वर्ग की ये स्टडी गाइड बुक है। सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सत्ताईस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2017 से 22 तक के प्रीवियस पेपर्स देखने को मिलेंगे। नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है यह पुस्तक, हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। हर मार्केट पर आपको बहुत ही आसानी से यह पुस्तक मिल जाएगी। साथ ही इस बुक में एग्जाम पैटर्न के बारे में दिया गया और यहाँ पे सिलेबस देख सकते हैं, यानी कि विषय सूची देख सकते हैं। पूरा जो है b.Ed entrance exam का जो है सिलेबस कंप्लीट किया गया है। मैं बता दूं, चाहे आप लोग आपका एक वर्षीय बीएड हो, चाहे दो वर्षीय हो, चाहे चार वर्षीय हो, आपका सिलेबस जो है सेम रहेगा एंट्रेंस का। उसके बाद का सिलेबस अलग रहेगा जब आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं 2022 का जो है प्रीवियस पेपर्स भी लगाया गया है। हर क्वेश्चन का सोल्यूशन इस बुक में आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही चक्षु प्रकाशन की गाइड के अलावा जो है प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है। यहाँ पे देख सकते हैं, इस प्रैक्टिस सेट की बुक में आपको उनतालीस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेंगे। तो दोनों पुस्तकें हर मार्केट पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। ऑनलाइन भी आप लोग इसे ले सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये आज की अपडेट है कि इस साल ज़मीन पर दिखने लगेगी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, कई पहल जो है शुरू होंगी। यहाँ पे देख सकते हैं बीएड के बारे में जो दिया गया है, नीचे दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, इसके साथ ही जो है चार वर्षीय नए इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स की भी जो है शुरुआत इस साल से होगी, यानी कि 2023 से जो है चार वर्षीय बीएड की जो है शुरुआत होने जा रही है। इसमें शिक्षण के क्षेत्र में रुचि रखने वाले छात्रों को जो है बारहवीं के बाद सीधे दाखिला मिलेगा। इसके तहत छात्र BA BEd, BSc BEd, BCom BEd जैसे कोर्स कर सकेंगे। इसके अलावा विश्वविद्यालय में चार वर्षीय नया स्नातक कोर्स भी शुरू होगा, यानी कि चार वर्षीय का जो है नया ग्रेजुएशन भी स्टार्ट हो जाएगा और चार वर्षीय बीएड भी होगा, ठीक है। तो मैं बता दूं इसके फॉर्म के बारे में। अभी देखिए, ये जो, जो चार वर्षीय बीएड है ये हर यूनिवर्सिटी में स्टार्ट नहीं होगा। जैसे फेमस जो यूनिवर्सिटियाँ हैं, जैसे आईआईटी रुड़की हो गई, बड़ी बड़ी जो यूनिवर्सिटियाँ हैं वहीं पे लागू होगा। अभी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम जो हुआ करता है, जैसे अभी इस बार का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम रुहेलखंड यूनिवर्सिटी करवाई थी, तो इस बेस पे अभी नहीं होगा। होगा तो डायरेक्ट होगा, एंट्रेंस का भी कोई मतलब फिक्स नहीं है कि एंट्रेंस के हिसाब से इसका जो एडमिशन होगा चार वर्षीय बीएड का, तो ये अभी क्लियर नहीं है। और ये क्लियर होगा भाई फरवरी में, क्योंकि फरवरी में जो दो वर्षीय बीएड होता है उसका जो है फॉर्म आ जाएगा और तभी उसमें क्लियर हो जाएगा, और तभी उसमें एक वर्षीय बीएड के बारे में भी क्लियर हो जाएगा। वैसे तो एक वर्षीय बीएड के बारे में जो है आशा कम ही जताई जा रही है कि इस बार से लागू होगा, क्योंकि चार वर्षीय बीएड अगर चालू हो गया तो 2030 के बाद जो है केवल इसी की मान्यता रहेगी, केवल यही चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स को जो है वैलिड किया जाएगा। इसके सिवा सब कुछ बंद कर दिया जाएगा, डीएलएड बंद कर दिया जाएगा एंड जो टू ईयर का बीएड होता है इसको भी बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, तो कुछ भी डाउट्स रहेगा हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। बाकी फरवरी में इसका फॉर्म आ जाएगा, ठीक है, तो आप लोग आवेदन कर सकेंगे और अपना चार वर्षीय बीएड कर सकेंगे। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, कुछ भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। और बाकी b.Ed entrance exam 2023 के लिए जो है क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं, आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। UP b.ED entrance exam 2023 के नाम से आप लोग को जो है प्ले लिस्ट मिल जाएगी। Thank you so much.